पंजानी चीजों को जानने की इच्छा इंसानों को हमेशा से था इसलिए इंसान में पंजानी चीजों को जानने के लिए रोमंचक अभियान में बीना कुछ परवा के बीना निकल जाता था तो चलिए आज ऐसी एक इंट्रेस्टिंग कहानी के बाड़े में जान लेते हैं पंड़वी सताब्धी में कुछ नाभीकों ने अंज्यानी समुन्दर पर निकल परी थी नया देशों को ढूंडने के लिए ऐसे ही कुछ अरब्यांस नाभीकों ने इंडिया से कुछ कीमती समान लेकground दूसरे देशों में बेपर कानने चला जाता था खास ही अरबियंस नाभिकों ने यहाँ से कुकिंग स्पाइस और कुछ कीमती चीजों जैसे की कुछ पत्थर, कपड़ा और बहुत कुछ लेके वो लोग इउरोप की इटली देश की सहर वेनिस और फ्लोरेंस में चला जाता था उहाँ जाके वो लोग यह सब कीमती समान बैपर करते थे उन सब लोगों ने यह सब कीमती समान देखके हमारी देशों में आने के लिए बहुत उत्सुक हो गया था और उन लोगों को यहां आने की उत्सुक्ता की असली करन थी यहां आके उनकी धरम और समराज इस्तर करना इस समय में यूरूपियन स्रीलर को उहा के राजा और रानी ने दूर देशों में जाने के लिए सहज जुगाती थी ऐसे ही एक पॉर्टुगीच नेविगेटर को 1497 में किंग मैनुएल ने इंडिया में भेजा था जिसका नाम था भासकोता गामा 1497 में उन्होंने पॉर्टुकल की कैपिटल लिजबॉन से जहाज लेके इंडिया की तरफ निकल पड़ी थी उसके बाद भासकोता गामा ने अफरिका महादेस की दक्शिन तट केप अब घूढ़ होप में गैए और इसके बाद भोग अफरिका की तट की साथ साथ उتर की और बढ़े इसके बाद समुंदर में हवा की बज़ा से भास्कोदागामा की जहाज इंडिया की और चल पड़ा फाइनली 1498 में इंडिया की स्टेट केरफ की कलिकत नमुख ठान में भास्कोदागामा ने कदम रखे और इसके बाद भास्कोदागामा created a history for first European who came India in ocean route and first European who linked Europe and Asia by an ocean route कुछी दिनों बाद धीरे धीरे कुछ-कुछ European हमारी देश में आने लगे इसमें था French, Dutch and British और ऐसे ही बाहर से लोग आके इंडिया की उपर अपने खुद की कबजा हासिल किया था झांके वाचिंग पना रखे वाचिंग और आपके आपके का अपके लेगाए कि अवाची है